नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, बाल जो हमारी सुंदरता को चार चांद लगाते हैं, क्या आपको पता है ये वशीकरण करने में कितने प्रभावशाली हैं? ये वशीकरण करने में इतने प्रभावशाली हैं कि इनका वशीकरण इतना प्रचंड होता है कि अगर आपने बालों से किसी का वशीकरण किया है वो ताउम्र आपका ही रहेगा। वो कभी भी अपने बालों के ज़रिए इस तरह आपसे बंध जाता है कि वो कभी आपसे दूर जा ही नहीं पाएगा। जैसे कहते हैं ना कि अपनी जुल्फ़ों में बांध लिया, बस इसी तरह ये वशीकरण होता है कि जिस पर आप वशीकरण करेंगे वो आपकी जुल्फ़ों में आपके आसपास ही रहेगा, आपसे बंधा रहेगा। जैसे ही आप चाहेंगे, जैसा आप चाहेंगे वैसा ही करेगा। हर तरीके का हर काम वो सिर्फ और सिर्फ आपके अनुरूप करेगा। तो अगर आप चाहते हैं वशीकरण तो ये बालों का वशीकरण ज़रूर अपनाएं। और दोस्तों, आज के इस वीडियो की एक खास बात और भी है। आज मैं आपके लिए एक नहीं बल्कि दो टोटके लेकर आई हूँ। जी हाँ, इन दो टोटकों को में से कोई भी टोटका अगर आप अपनाते हैं तो आपका वशीकरण इतना प्रचंड होगा, इतना सिद्ध वशीकरण होगा, आपका जो हर टोटका है वो प्रभावशाली होगा अगर आप इस विधि को सही प्रकार से करते हैं। तो आइए समय ना बर्बाद करते हुए टोटके नंबर एक के ऊपर हम चलते हैं और बताते हैं कि इसमें आपको क्या-क्या सामग्री चाहिए होगी। इसमें आपको उस व्यक्ति के बाल चाहिए होंगे जिसे आप वश में करना चाहते हैं। इस तरह कुछ बालों को आप तोड़ लें उसके सर से, या जब भी वो बाल झाड़ें, जो उनके बाल टूटे हुए गिरे हों, वो बाल आप एकत्रित कर कर अपने पास रख लें। और इसके लिए दूसरी जो सामग्री है वो आपको चाहिए एक काला कपड़ा। जी हाँ, एक काला कपड़ा और थोड़े से बाल। और अब इन बालों को आपको इस काले कपड़े में रखना है और इस तरह लपेट देना है। ध्यान रहे सारे बाल अंदर की तरफ होने चाहिए, साइड से या कहीं से कोई बाल बाहर नहीं निकलना चाहिए। आपको बालों को इसमें पूरा लपेट देना है और उसके बाद अपने माता-पिता के सर पे से, ध्यान रहे माता-पिता के सर, अपने सर से नहीं, माता-पिता के सर के ऊपर से इस तरह घुमाना है। इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपको जो ये वशीकरण है वो अपने माता-पिता के सर के ऊपर से घुमा के करना है, अपने सर के ऊपर से नहीं। जब आप इसको अपने माता-पिता के सर के ऊपर से 107 बार घुमाएंगे, उसके बाद जो वो शख्स है वो आपके वश में हो जाएगा। इस वशीकरण को कोई भी कर सकता है। माँ अपनी बेटी के लिए कर सकती है, बेटी अपनी माँ के लिए कर सकती है, अपने बेटे के लिए कर सकते हैं, या माता-पिता करना चाहते हैं, या बेटा करना चाहता है अपनी माँ के लिए, अपने पिताजी के लिए कि उसकी शादी के लिए वो राज़ी नहीं है, जिस लड़की को वो पसंद करता है वो घर वाले पसंद नहीं करते, तो उन घर वालों को राज़ी करने के लिए भी ये टोटका कारगर सिद्ध होगा। बस इस टोटके को सही प्रकार से कीजिएगा। तो जैसे आपने घुमाया उसके बाद आपको ये जाकर जला देना है और जलाने के बाद इसको अपने पैरों के नीचे कुचलना है।
जैसे ही आप इसकी राख को अपने पैरों के नीचे कुचलेंगे, वो जो व्यक्ति है जिस पर आपने ये वशीकरण किया है वो पूरी तरह आपका हो जाएगा। अगर आपके माता-पिता हैं तो जैसा आप कहेंगे माता-पिता वैसा ही करेंगे, वो ही बात मानेंगे जो आप चाहेंगे, वो ही करेंगे जो आप कहेंगे, क्योंकि उनके लिए आपके शब्द मानो पत्थर की लकीर सी हो जाएंगे। तो अगर आप चाहते हैं अपनी जो गर्लफ्रेंड है उसके लिए अपने माता-पिता को राज़ी करना, या गर्लफ्रेंड चाहती है अपने माता-पिता को राज़ी करना, तो ये टोटका उन्हें बताएं कि ये टोटका ज़रूर अपनाओ, ये टोटका सिद्ध टोटका है, ये गुरुजी द्वारा सिद्ध की गई विधि है। इस विधि को जब आप करेंगे तो आपका जो टोटका है वो प्रचंड होगा और प्रचंड विधि से होगा, इसलिए ये सिद्ध होगा, आपका वशीकरण पूर्ण होगा। तो आइए अब बढ़ते हैं दूसरे टोटके की तरफ। तो अब आपको क्या करना है, इसमें भी आपको बालों की आवश्यकता होगी। उस व्यक्ति के बाल जिसे वश में करना है उसके आपको बाल लेने हैं और उस व्यक्ति की आपको फोटो भी लेनी है। फोटो बहुत ज़रूरी है। फोटो और बालों को ले जाकर आपको पीपल के पेड़ के नीचे दबा देना है। इस बात का खास तौर पर ध्यान रखिएगा दर्शकों कि पेड़ पीपल का ही होना चाहिए। लोग सोचते हैं कि पेड़ के नीचे दबाने के लिए बोला है तो चलो हम किसी भी पेड़ के नीचे दबा देते हैं, फिर आप कहते हैं कि आपका वशीकरण सिद्ध नहीं हुआ, आपका वशीकरण गलत है। तो दोस्तों, जब विधि गलत करोगे तो वशीकरण कैसे होगा? इसलिए इस बात का खास तौर पर ध्यान रखिएगा कि सही विधि करनी है। तो जैसे ही आप इसे दबाकर अपने घर लौटेंगे, दो तीन दिन, मात्र दो तीन दिन ही लगेंगे सिद्ध वशीकरण को प्रचंड होने में। जी हाँ, दो तीन दिन के अंदर ये वशीकरण हो जाएगा और आपका हर रुका हुआ कार्य पूरा हो जाएगा। आपकी ज़िंदगी में ऐसा कोई काम नहीं होगा जो ये आप कह सके कि ये मुझसे नहीं होगा। आपका हर कार्य सिद्ध होगा। आप ये समझो कि आपकी किस्मत जो है वो बदल जाएगी, आपकी ज़िंदगी से दो कोसों दूर हो जाएगा और जीवन में, आपके जीवन में सिर्फ और सिर्फ खुशियां ही रहेंगी। जी हाँ, तो आप भी चाहते हो तो इस टोटके को अपनाएं। और एक बात, टोटका करने से पहले एक बार गुरुजी से बात ज़रूर कर लें, क्योंकि वो आपको कुछ और जानकारी भी देंगे कि ये टोटके को किस तरीके से सही प्रकार किया जाए। जो हमने बताया है उसमें अगर कुछ और गुरुजी आपके नाम के हिसाब से, आपकी राशि के हिसाब से कुछ और जानकारी आपको देंगे, जिसके ज़रिए आप टोटके को प्रचंड बना सकते हैं, अपने आप को खुशहाल ज़िंदगी दे सकते हैं ये वशीकरण करके। तो दोस्तों, फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, फिर हाजिर होंगे गुरुजी के कुछ प्रचंड टोटके लेकर और आपको बताएंगे कैसे आप अपने जीवन में खुश रह सकते हैं। जय माता दी दोस्तों।